हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू मैं चैनल फ्रेंड्स देखे आज हम लीफ वाला डोर मैट बनाएंगे उसके लिए देखे मैंने ये चून्नी की एक इंच चोड़ी पटी काट ले हैं इतने चोड़ी देखे मैं इसे चून्नी से बनाऊंगी आप इसे साड़ी मैकरम उन से भी सकते हैं तो देखे ये मैंने पिंक कलर लिया है और यहां पर इसमें मैं 25 फंदे डाल लूँगे 25 फंदे मैं बिल्कुल सिंपल डाल लूँगी ऐसे देखे यहां पर एक नोट बनाएंगे ऐसे इस तरह ऐसे अगर आप दूसरी गाठ ना लगाएं तो भी यह हम दबाने में ले लेंगे इस तरह से देखे लेकिन इस तरह से यह आसानी से हमारी निडल्स में इस तरह से घुम जाए ऐसे लेंगे इसमें हम 25 फंदे बिल्कुल सिंपल तरीके से ले लेंगे तेन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, वारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उनिस, बीस, एकिस, बाइस, तेस, चोविस, और एक पचिस. देखे, यहां पर आप हम फंदे जोडे से नहीं लेंगे, चोविस फंदे लेंगे, एक फंदा हम एक्स्ट्रा लेंगे, तो यहां पर हमारे 25 फंदे होगे. अगर आप इसे और बड़ा बनाना चाहें लीफ को, तो आप इसमें 30 फंदे लेंगे, लेकिन 30 फंदे लेने के बाद एक फंदा एक्स्ट्रा लेंगे, 31 फंदे लेंगे. तो देखें, अब हम क्या करेंगे, इस रो को हम पूरी उल्टा-उल्टा बना लेंगे, यह देखें, इस तरह से अगर हम फंदे लेंगे, तो पहली रो आराम से बुनते हैं, इस तरह से. थोड़ा सा अराम से निकालते हैं, ऐसे. फर्स्ट रो आराम से निकाल लेंगे. फ्रेंड्स देखें, वीडियो देखने से पहले, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए. अगर आपको मेरी वीडियो ची लगती है, तो प्लीज वीडियो को लाइक किया कीजिए. अपने friends group में share किया किजिए साथ में जो bell icon है उसे press किया किजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो की notification सबसे पहले आप तक पहुच के देखे ऐसे इस तरह से पूरी रोह हम निकाल लेगे उल्टा उल्टा देखे सिंगल से आप हम इस तरह से फंदे डालते हैं तो first row थोड़ा सा राम से निकालने पड़ती हैं ऐसे देखे इस तरह से ऐसे निकाल लेंगे देखे यह हमने इस तरह से निकाल लेए अब देखे इस तरह से यह हमारे सीधी साइड है और वो उल्टी साइड है तो देखे इस फंदे को उतारेंगे ऐसे पट्टे को आगे की तरफ करेंगे और बारा फंदे उल्टा उल्टा बना लेंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा और ये बारा देखे ये हमने बारा फंदे दो, चार, छे, आट, दस, बारा बारा फंदे हमने उतार लिए अब देखे दागा हम अपनी तरफ रखेंगे और इस फंदे को यहाँ पर सीधा बनाएंगे ऐसे ये इस तरह से ये हमारी एक यहाँ पर जाली बन गई और एक फंदा बढ़ गया अब देखे धागे पट्टी को फिर से आगे की तरफ करेंगे और इस फंदे को ऐसे फिर से देखे एक जाली हमारी यहाँ पर बन गई और एक फंदा इस साइड बढ़ गया एक फंदा इस सा लेंगे और ये बाक्षी फन दे उल्टा-उल्टा बुन लेंगे देखें दो तीन चार पांच छे साथ आठ नूँ दस और ये ग्यारा देखें एक ये ग्यारा फंदे हो गए और एक फंदे पे हमने जली डाली तो हमारे इस साइड भी बारा फंदे हो गए और उस साइड भी अब हमें एक एक फंदा बढ़ाया है तो यहां भी तेरा फंदे हो गए हमारे और यहां भी तेरा फंदे हो गए तो उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है, सिंपल बुन लेने हैं ऐसे, पूरी रो उल्टा उल्टा ऐसे ही निकाल लेंगे, जो ये जाली वाला फंदा है, इसे भी हम उल्टा ही बुन लेंगे, ऐसे, और जो सी दाफंदा है, उसे भी उल्टा ही बुन लेंगे, ऐसे, और देखे, इस पट्टी को ऐसे फोल्ड कर लेंगे, ऐसे, इस तरह से, तो चलिए, देखी, ये उल्टा रो हमें उल्टा उल्टा निकाल ली है, अब देखे, इस फंदे को हम उतारेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे, और ऐसे, अब की बार हमें यहाँ पर तेरा फंदे उतार लेने हैं, दो, जार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, और ये तेरा, जिस पे हमने जाली डाली थी, ये फंदा हमारा तेरा, तो एक फंदा हमारा इस साइड बढ़ गया, अब देखे, हम फिर से जाली डालेंगे, आगे की साइड से, ऐसे, ये देखे, इस फंदे को सीधाई बनाएंगे, और आगे हमारी पट्टी थी, तो इसे बनाया, तो एक फंदा बढ़ गया यहां पर और जाली गिर गई आप देखिए आपकी यहां पर हम पिछे की साइड सीधा फंदा उतारेंगे और तुरंत बाद पट्टी को आगे करेंगे और इस फंदे पर ऐसे जाले डाल लेंगे बाकी सब फंदे उल्टा उल्टा बुल लेंगे इस साइड भी हमारे तेरा फंदे होगे आपकी बार एक एक फंदा और बढ़ गया तो हर बार एक एक फंदा यहां पर बढ़ता जाएगा एक फंदा इस साइड बढ़ जाएगा और एक फंदा इस साइड बढ़ जाएगा देखे इस तरह से देखे उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है इस पट्टी को उतारेंगे इसे उतारेंगे देखे और आगे की तरप से ऐसे बना लेगे इस तरह से हमारा देखे इस तरह पर उपर बन के आएगा और बाकि से वीफंदे उल्टा-उल्टा बोन लेगे उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही उल्टा-उल्टा बना लेने है, देखिए जो जाली वाला फंदा है उसे भी हम बना लेंगे, ऐसे, दोनों तरब से हमारा एक-एक फंदा बढ़के आएगा, हर बार तो यहापर हमारे दो-दो फंदे बढ़ गए है, उल्टी रो में हमें उल्टा-उल्टा बुन लेना है, तो देखिए इस पट्टी को हम ऐसे दबा लेंगे, यह देखिए इस तरह से, अब देखिए इस फंदे को उतारेंगे, ऐसे, ऐसे उतारने से देखिए हमारी यह जो फली है यह बन के आएगी, तो यह पर हमारा देखिए बहुती सुन्दर सा प्रोपर डिजैन बन के आएगा, आप देखिए, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, और यह चोदा, दो फंदेवड गए, अब एक फंदा फिर से बढ़ेगा, पट्टी को अपनी तरफ ही रखेंगे, जो यह सीधा फंदा, इस फंदे को सीधा बनाएंगे, तो यह एक फंदा बढ़के आएगा, ऐसे, देखिए, अब हमारी यहाँ पर आप देखिए, यह सीधा फंदा आइसे ही चलता जाएगा, और पट्टी को अपनी तरफ करेंगे, इस तरह से उल्टा-उल्टा बुल लेंगे, और देखिए, जो यह पट्टी है, इसे हम इस तरह से फोल्ड करते हुए जाएंगे, ऐसे, ऐसे ही हमें दोनों साइड से 10-10 फंदे बढ़ाने हैं, अगर आप और बढ़ा बनाएं, तो आप 10 फंदे की जगे 15 फंदे बढ़ा लें, 15-15 फंदे मैं यहाँ पर इसमें 10-10 फंदे बढ़ाऊंगी, तो 10-10 फंदे बढ़ाने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी की आगे कैसे बनाना है, देखिए, इस फंदे को हम ऐसे सीधा ले लेंगे, यहाँ पर इसको, आप देखिए, उल्टी रो हमें उल्टा-उल्टा बुन लेनी है, इस फंदे को उतारेंगे, ऐसे, तो चलिए, यहाँ पर देखिए, मैं बढ़ाते हुए, यहाँ पर 10-10 फंदे इस साइड बढ़ाऊंगी, और 10 फंदे इस साइड बढ़ाऊंगी, फिर मैं आपको दिखाते हूँ कि आगे कैसे बना लागा, कि देखिए, हमने 10-10 फंदे बढ़ा लिए हैं, 10-10 हमने यहाँ पर बढ़ाए हैं, और 10-10 जाली के इस तरफ बढ़ाए, तो 10-10 यहाँ बढ़े और 10-10 यहाँ बढ़े, और हमने इसमें 25 फंदे डाले थे, देखिए, आप जब भी फंदे डाले, अगर आप इसमें 20, इसे और बढ़ा बनाना चाहते हैं, तो इसमें आप 31 फंदे ले ले, टू के मल्टिपल में फंदे लेके, एक फंद हम इसमें एक्स्ट्रा लेंगे जाली के लिए, यह हमारा यहाँ पर सीधा चलेगा, और देखिए, एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर हमें इस तरह से चलाते वे जाना है, इस तरह है, देखिए, यह हमारा इस तरह ब इस फंदे को देखिए हमें ऐसे सीधा बना बना है कि इस फंदे को उड़ लेके हम अब देखिए इस फंदे को हम ऐसे ही उतारेंगे अब हमें यहाँ पर फंदे घटाने है इस फंदे को हमें आगे के फंदे के इसे ऐसे ही उतार लेंगे पट्टी को अपनी तरफ करेंगे और यहाँ पर इस से अगले में यहाँ पर दो का एक बनाएंगे इस पट्टी को हम ऐसे ही चलने देंगे जैसे यह चली हुई है ऐसे ही चलने देंगे और यहाँ पर दो का एक बनाएंगे इस फंदे का और बाकी रो उल्टा-उल्टा बुन लेंगे ऐसे उल्टी उल्टी बुन लेंगे अब की बार हम यहाँ पर जाली नहीं डालेंगे देखे फंदे हमने यहाँ बीच में बढ़ाए हैं जाली पर एक फंदा इस साइड बढ़ाया एक फंदा इस साइड बढ़ाया और जो फंदे हम घटाएंगे वो इस फंदे को उतारने के बाद इससे आगे घटाएंगे ऐसे और बाकी रो देखिए उल्टा बुनेंगे ऐसे उल्टा उल्टा बना लेंगे देखिए जो बीच का फंदा है इसे हम सीधा ही बनाएंगे अब पट्टी को अपनी तरफ करेंगे यहां पर हमें जाली नहीं डालनी है फंदे को बस सीधा बनाके वापिस पट्टी को अपनी तरफ ले लेंगे अब हमें जैसे फंदे बढ़ाए थे एक फंदा हमारा इस साइड बढ़ा था एक फंदा उस साइड हमने जाली पर बढ़ाए थे अब हम यहां से एक-एक फंदा दोनों साइड से घटाएंगे आप इसे जितना बढ़ा बनाना चाहें इसमें मैंने 30-30 देबड़ाए हैं आप यहांपर 20-25 देबड़ाले 15-15-25 जितना बढ़ा बनाना चाहें उतना है बढ़ा बना सकते हैं बाखी रो हम उल्टा-उल्टा बना लेंगे यह मारा भोथ ही प्यारा सा सुन्दर्शा लीफ वाला डोर मेट बनके आएगा देखिए अब हम इस साइड आ गए है तो यहाँ पर हमें दो का एक बनाना है ऐसे दो का एक बनाएंगे और इस फंदे को सीधा बुन लेंगे ऐसे ऐसे सिधा बनाएंगे और उल्टी सलाई ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लेने है ऐसे उल्टी सलाई में हमें कुछ भी नहीं करना पूरी सलाई उल्टा उल्टा बना लेंगे और इस पट्टी को ऐसे लपेटते भी जाएंगे पूरी रो उल्टा उल्टा बना हैंगे लोका मैंटा जया कि अ। एल्टाइब मेना हैंगे मैंटा प्रूल इसने कि अया खुरतना है खुरते हैं लूर्टा इस्तुने हैंगे इस्तुने हैंगे खिए से घटेंगे भी कर दो हुरतेवाब दो, घटे हैंगे बहुती सुंदर्शा मेट बन के आएगा यह अगर आप इस तरह से बनाएंगे सबसे अलग तरीके का लिफ वाला डोर मैट आप इसे पूजा मैट में यूज कीजिए, टेबल मैट में यूज कीजिए, बहुत इस मुदर्शा बनके आएगा, और देखें, यहां पर हम इस फंदे को सीधा बनाएंगे, ऐसे, देखें, ऐसे घटाते गए आपने, एक फंदा इस साइड से गटाया, एक फंदा इधार से गटाया, तोनों साइड से 1 एक फंदा घटाते गए, अब देखें हमारे यहां पर 2, 4, 6, 8, 8 shots हमारे यहां बच गए 2, 4, 6, 8 , 8 अज़े हमारे यहां पर बच गए तो देखे अब हम इस हं फंडू को उतारेंगे ऐसे पट्टी को अपने तरफ करेंगे देखे इस आगे वाले फंडे को हमें उतारना है और इसके बाद वाले फंदे का दो का एक बनाते वे जाना है ऐसे दो का एक बनाएंगे बाकी रोख उल्टा-उल्टा बना लेंगे ऐसे पट्टे को पीछे करेंगे जो बीच वाला फंदा है ये हमने शुरू से ही देखे सीधा बनाया है ऐसे इसे हम सीधा बनाते वे जाएंगे और पट्टे को अपनी तरफ करेंगे बाकी फंदे हम उल्टा-उल्टा बना लेंगे ऐसे देखे यहाँपर इस लास्ट वाले फंदे से जो आगे वाले फंदे हैं वहाँपर हम दो का एक बनाएंगे ऐसे दागा पिछे करेंगे इस फंदे को हम सीधा बना लेगे देखे सीधा बना से इसे हमारी इस तरह से किनारी बन के आएगी ऐसे और हमारा मैट भूत ही सफाई से बनेगा देखे अब इस फंदे को हम उतार लेंगे और उल्टी रो पूरा उल्टा उल्टा बोल लेंगे इस तरह से देखे और इस साइड से देखे इस फंदे को हम ऐसे उतार लेंगे और पट्टी को अपनी तरफ करेंगे अपनी तरफ पट्टी करके दो फंदे का एक फंदा बनाएंगे इस तरह से और यहाँ पर हम सभी फंदे उल्टा बोल लेंगे दागा पिछे करेंगे इस फंदे को सीदा बनाएंगे ये फंदा हमें शुरूशे ही सीधा बनाया है और इसे सीधे ही बनाते रहना है लास्ट तक देखिए लास्ट के दो फंदे हम फिर शे दो का एक बनाएंगे ऐसे दागा पीछे करेंगे इस फंदे को हम सीधा बनाएंगे देखिए किनारियों से हमें फंदे बिल्कुल भी नहीं बताना है किनारियों से हमें इस तरह से बनाएंगे तो देखिए हमारा बहुत ही सफाई के साथ मैट बनके आएगा ऐसे और उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही उल्टा उल्टा बुन लेने अब देखे इस फंदे को हम उतारेंगे और यहां पर यह देखे अब हमारे यहां पर दो चार और एक पांच पांच फंदे इस साइड रह गए पांच फंदे इस साइड हम अब हर्ष लाए में फंदा नहीं गटायेंगे एक रो बीच में ऐसे ही बनायेंगे इसमें में कोई फंदा नहीं गटायेंगे और बीच का फंदा हम सीधा बनायेंगे ऐसे लास्ट का फंदा इस तरह से सीधा बना लेने देखिए ऐसे उल्टी रो हमें उल्टा उल्टा बुन लेनी है अब हमें जब हमारे पाँच फंदे रह जाएं इस साइड और पाँच फंदे इस साइड तो हमें हर तीसरी सलाई में एक फंदा गटाना है एक फंदा इस साइड से गटाएंगे और एक फंदा दूसरी साइड से गटाएंगे जब हमारे दोनों साइड पाच-पाच फंदे रह जाएंगे तो देखे उससे हमारी जो है प्रोपर सेट बनके आएगी इस फंदे को हम हएएव Сबस्द पिछ दो दो हाएंगे इधे देखे एक संदा में रूटाही बनाना है एक साइड से हमें इसे बनाना है और एक साइड से उतार लेना है उसे हम ऐसे बनाएंगे और शीदी साइड से इस फंदे को ऐसे उतारेंगे पट्टी को अपनी तरफ करेंगे अब हमें दो का एक बनाना है एक रो देखिए हमें बीच में ऐसे ही उतार ली है उसने हमें कोई भी फंदा में गटाया है ऐसे और इस तरह से बीच वाले फंदे को हम ऐसे बनाएंगे इस पट्टी को हम बीच में ऐसे यह पेट लेंगे और देखिए यहां पर लास्ट में फिर से दो का एक बनाएंगे इस तरह से दो फंदे का एक बनाएंगे दागा पीच्छे करेंगे और इस फंदे को सीधा बनाएंगे ऐसे अब देखिए उल्टी रो हमें उल्टा उल्टा उतारनी है ऐसे हैं उल्टी रो में हमें कुछ भी नहीं करना है उल्टी रो ऐसे ही उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे ऐसे बहेंगे देखे इस तरह से देखे इस तरह से हमारी प्रोपर सेपन के आएगी ऐसे अब देखिए इस फंदे को उतारेंगे पट्टी को अपने तरफ करेंगे और इस रो में हमें फंदा नए गटाना है एक रो बीच में बिना फंदा गटाई उतारेंगे जब हमारे पांच-पांच फंदे दोनों साइड गरा जाएंगे आप ध्याम में रखें उसे जो है हमारी लीफ की प्रोपर से बन के आएगी इस तरह से और बाकी फंदे ऐसे ही बना लेंगे लास्ट वाले फंदे को सीधा बना लेंगे उल्टी रो उल्टा उल्टा बनेंगे इस फंदे को उतारेंगे और पूरी रो उल्टा उल्टा बना लेंगे देखे इस फंदे को उतार लेंगे एक बार हमें इस फंदे को बनाना है एक बार ऐसे उतार के पट्टी को अपने तरफ करेंगे इससे है जो यह हमारी यहाँ पर किनारी बन के आएगी और इस सलाई में हमें एक फंदा फिर से बटाना है आगा पीछे करेंगे और जो यह सीधा फंदा है इसे हम सीधा सीधा बना लेंगे इस पर देखे अब लास्ट में हम फिर से यह दो फंदे का एक बनाएंगे ऐसे और लास्ट वाले फंदे को सीधा बना देंगे ऐसे इस तरह से उल्टी सलाई हमें उल्टा उल्टा बुन लेनी है उल्टी सलाई में हमें कुछ भी निकरना है देखे इस तरह से उल्टा उल्टा बुनेंगे इस से देखे इस फंदे को उतारेंगे पट्टी को अपने तरफ करेंगे और इस रो को ऐसे ही उल्टा उल्टा बना लेंगे बीच वाले फंदे को सीधा बनाएंगे आज से देखे इस तरह से बनाएगा और देखे उल्टी रो हमें उल्टा उल्टा बुनेंगे इस ता देखें उतारेंगे पूरी रो उल्टा उल्टा बुनेंगे उन्टा गुन लेंगे आप देखे हम राइट साइड आ गई है इसकंद देखो हम ऐसे उतारेंगे उतारा और पट्टी को अपने तरफ करेंगे और दो का एक बनाएंगे दो का एक बनाया बीच वाला पंदा में सीधा बनाना है देखो ऐसे आसे सीधा बनायेंगे पट्टी को अपने तरफ करेंगे यहाँ पर दो का एक बना का इस्तरत साह bougie पट्टी को पीछे करेंगे इस पंदे को सीधा बना देगे उल्टी स्लाई फिर से उल्टा-उल्टा पुन लेनी है ऐसे तेखे ऐसे इस फंदे को उतारेंगे ऐसे पट्टी को अपनी तरफ करेंगे एक फंदा जो है इसे उल्टा बनाएंगे बीच वाले फंदे को सीधा बनाएंगे फिर से पट्टी को अपनी तरफ करेंगे और उल्टी रो उल्टा-उल्टा बना लेंगे ऐसे आप देखिए इस फन देखो ऐसे उतार लेंगे और इस फन देखो उल्टा बना लेंगे ऐसे खिक है उल्टा बना के और इसे इसके उपर से उतार देंगे ताकि हमारा देखिए इस तरह से ये फली बन के आई और जो सीधा फन दा है उसे सीधा ले लेंगे बिल्कुल इस फन देखो हमें सीधा ही बनाना है आप देखिए पट्टी को अपनी तरफ करेंगे और इस फंदे को ऐसे बनाएंगे और जो ये सीधा फंदा है देखे इसको इस फंदे को हम इन दोनों फंदों को सीधा करके जैसे सीधा है ऐसे ही दो का एक बनाएंगे इससे हमारी जो है ये फलीवन के आएगी ऐसा देखे इस तरह से इस तरह से यह बिल्कुल देखिए पर उपर इसी तरह से आ रहा है आप देखिए उल्टी रो हमें यह फंदा उतारेंगे और इन्हें उल्टा-उल्टा गुन लेंगे ऐसे अब देखिए लास्ट में हमें क्या करना है इस फंदे को ले लेंगे और बीच वाले फंदे को बीच में लेके आएंगे ऐसे जिस तरह से हम गले की डिजयन बनाते हैं तो इन दोनों फंदों का एक बनाएंगे पिछे वाले का और इस फंदे का और जो बीच वाला फंदा हमा और इसे हमें इन दोनों के उपर से उतार देंगे, इस तरह से देखे, बोथ ही प्यारा सामारा जो है लिफ्टी जैन बनके आएगा, और अब हमें देखे क्या करना है, उल्टी रो में इस फन देखो हमें उल्टा उल्टा बुन लेना है, ऐसे, देखे इस तरह से, फिर से दे से उस्टाब नेंगे एक वर्क फिर से इसे सी दाब नेंगे एसे इस तरह से देखिए एसे बनाएंगे ऐसे बनके आईगा देखिए देखिए आप इसे और भी लंबा बनाना चाहें तो बना सकते हैं इस लिप को इस तरह से देखिए जो यह हमारी लिफ है इसको आप और भी बड़ा बनाना चाहें यहां से जो यह एक फंदा में बनाया है तो बना सकते हैं इस तरह से देखिए हमारा यह लिफ वाला डिजैन बनके आएगा मैट हो थी सुंदर बनके आएगा आप इसे बड़ा बनाना चाहें तो बड़ा भी बना सकते हैं इस तरह से देखिए यह ऐसे इसमें फंदे आप दो के मल्टिपल से डालके और एक फंदा एक्स्ट्रा ले ले जो फंदा हमारा यहां पर बीच में सीधा सीधा चलेगा ऐसे और देखें किनारियों पर हमें इस फंदे को इसी तरह से बनाते विया ना है ताकि हमारे जो मैट है इसके पर उपर यह सफाई से बनके आए इस तरह से ऐसे ऐसे बन के आएगा देखिए फोद ही प्यारा सा हमारा मैट बन के आएगा अगर हम इस तरह के से बनाएंगे ऐसे यह देखिए, इस तरह से, इस तरह से बन कहाएगा, ऐसे, यह यासे हमने इसे घटाया है, यासे, और इसको अगर आप और भी लंबा बनाना चाहें, तो बना सकते हैं, इस तरह से जो आपकी पत्ती में बन के आता है, उस तरह से यह हमारा निर्फवाला डिजाइन बन के आया है, ऐसे, इस तरह से बेखिए, ऐसे,